नमस्कार दोस्तों स्वागे थैं आपका मेरे यूटूब चैनल लेट्स डू सम्नियों में आज हम आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से सिखाएंगे कि कैसे आप किसी भी संख्या का घान निकालें पहुत कम से वे में मात्र दस सिकंड में जी हाँ दोस्तों मात्र दस सिकंड में किसी भी संख्या का घान निकालें चलिए दोस्तों तो अब हम इस टॉपिक पर बात करते हैं जी हाँ दोस्तों चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं घान निकालने के लिए से पहले मैं इस वीडियो को चार भाग में भी भाजित करूंगा जी हाँ दोस्तो चार पार्ट चलिए मैं आपको बता देता हूँ चार पार्ट कौन कौन से है जी हाँ दोस्तो चार पार्ट कौन कौन से है तो पहला पार्ट है जो एक से संख्या हो संख्या जी हाँ दोस्तो जो एक से संख्या हो और दूसरी जो एक पर अंत हो मतलब दोस्तो जिसका एक परंथ है और दो एक तीसरे कॉलम पे जिसमें दोनों संख्याएं समान हो और चरथा कालम होगा जिसमें सभी संख्याएं अलग अलग हो हाँ दोस्तो जिसमें सभी संख्याएं अलग हो तो ऐसी संख्याएं जिनका एक से अंत हो जैसे 21 हो गई 11 11 तो उसी में आ जाएगा इसलिए 11 को नहीं लिखते 31 हो गया 41 और अन्य संख्याएं ले सकते हैं और दोस्तों तीसरा कॉला में ऐसी संख्याएं जो समान हो जैसे 22 हो गया 30 हो गया, 44 हो गया, 55 हो गया और अन्य हो गई और पाजमे कॉलाम में जो सभी अलग-अलग हो जैसे 25, 32, 26 और अन्य संख्याएं भी हम ले सकते हैं तो दोस्तो चलिए अब हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो हाँ दोस्तो अब हम आपको सिखाएंगे पहले टॉपिक की हम चर्चा कर रहे हैं जैसे आपको जिस संख्या में एक कान तो उसका बर्ग निकालना है तो आपको यहाँ पास 11 का क्यूब निकालना है निकालने के लिए सबसे पहले आपको 11 लिखना पड़ेगा जी हाँ दोस्तो एक और एक लिख लिया उसके बाद लाश्ट वाली संख्या एक का बर्ग लिखना है और फिर उसके बाद वाली संख्या का घन लिखना है जी हाँ दोस्तो बर्ग और घन उसके बाद फिर हम क्या करेंगे कि पहले और दूसरी संख्या को छोड़ देंगे जी हाँ दोस्तों यहाँ पास हम एक का बर्ग और गहन लिखने के बाद पहले और दूसरी संख्या को छोड़ देंगे और उसी के नीचे जो उपर संख्या लिखे रहेगे उसका दूगुना करके उसके नीचे लिख दिया जाता है जी हाँ दोस्तों यहाँ पास एक का है एक का दूगुना दो एक का दूगुना दो तो हम यहाँ पास एक का दूगुना दो तो दोस्तों अब हमीने जोड देंगे हाँ दोस्तों यह जोड दिया हमने तो यह 1331 सब जी हाँ दोस्तो आप इस प्रकार निकाल सकते हैं चलिए अब हम दूसरी संख्या के बारे में भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं जैसे अब हमें बारा के क्यूब निकालना है इसी प्रकार से तो हम दो लिखेंगे जी हाँ दोस्तो एक और दो उसके बाद एक दो का दो का अब हम इन्हें जोड़ देंगे आठ और चार बारा की दो चार दुचार एक साथ और एक अब आप देखेंगे यहां पास की यह जोड़ने पर 1728 हो गया है जी हां दोस्तों यह जोड़ने पर 1760 चलिए अब हम 13 के क्यूब के बारे में बात करते हैं तेरा का घं के बारे में तो तेरा का घं निकालने के लिए सबसे पहले आपको तेरा का घं यहां पास एक और तीन लिखना पड़ेगा उसके बाद एक और तीन लिखने के बाद तीन का बर्ग और तीन का घं लिखना पड़ेगा जी हां दोस्तों तीन का बर्ग और तीन का घं उसके बाद पहली और दूसरी संख्या को जोन देना है और 3 का डबल 6, 9 का डबल 18 इसके बाद हम 27 की 7 लिख देंगे और 9, 8, 17, 27, 27, 29 की 9 लिख देंगे और यहाँ पास से 2 बचा 2, 3, 9, 6, 3, 9, 1, 10, 1, 11 की 1 और 1, 1, 2 तो चलिए फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे 14 के क्यूब पर जी हाँ 12 के क्यूब पर तो दोस्तों 14 के क्यूब निकालने के लिए सबसे पहले हम 1 और 4 लिखेंगे फिर 4 का बर्ग और 4 का घन लिखेंगे जी हाँ दोस्तों 4 का बर्ग और 4 का घन 64 जी दोस्तो अब हम इसके बाद पहले और दूसरी संग्या को निगलेट कर देंगे और उसके बाद उसका चार का डबल और 16 का डबल लिखे गए अब हम जोड़ देंगे 64 का चार लिख लेंगे और बसाइ तो दोस्तो अब आप समझ ही गए हुगे और निकाल सकते हैं तो दोस्तो अब आप समझ ही गए हुगे कि कैसे एक से स्टार्ट होने वाली संख्याओं का निकाला जा सकता है जी हाँ दोस्तों जो संख्याओं एक से स्टार्ट हों उसका आप घंन निकाल सकते हैं आपको यह वीडियो देखने के बाद समझ में आ ही गया होगा कि कैसे आप से स्टार्ट होने वाली संख्याओं को न झाल झाल